दुनिया का lightest known metal आपके mood को भी अच्छा कर सकता है इसका सबसे famous use होता है बैटरीज और एरक्राफ्स की manufacturing में जी हाँ हम बात कर रहे हैं लिथियम की तो लिथियम क्या है and what are the uses of lithium आईए इसको समझे जाले दुनिया 10 मिनिट में लिथियम के खोज की कहानी भी चमकदार है ब्रजील के एक वेक्ती Jose Benifacio ने mineral पीटर लाइट की खोज की स्वीडन के एक आईलैंड पर 1790 के दशक में मिनरल का कलर white से gray था पर जब उसको आग में फेका जाता था तो वो bright crimson हो जाता था अब 1817 में Swedish chemist Johan August ने खोजा की पीटर लाइट के अंदर एक new element मौझूद था लेकिन किसी को पीटर लाइट से लिथियम को अलग करने में 1855 तक का समय चला गया जब finally British chemist August Mathiessen और German chemist Robert Bunsen ने ये कार नामा कर दिखाया अब आएए जानते हैं लिथियम के बारे में कुछ quick facts लिथियम का atomic number है 3 periodic table of elements पर इसका symbol है Li room temperature पर ये solid रहता है और इसका melting point है 180.5 degrees Celsius अब देखते हैं कि what are the uses of lithium लिथियम को minerals and salts के अंदर locked पाया जाता है और लिथियम के salts से हमारे दिमाग में भी changes लाए जा सकते हैं लिथियम salts का सबसे पहला use मेनी और depression को treat करने में किया गया था आज ये काम lithium carbonate करता है पर किसी को नहीं पता कि mood stabilize करने में कैसे help करता है पर ये बात establish हो चुकी है कि ये definitely help तो करता ही है लिथियम को iron, nickel, copper और zinc जैसे iron metals की refining के time उनमें से impurities हटाने के लिए भी use किया जाता है पर लिथियम का सबसे famous use है lithium ion और अब lithium polymer batteries में जिसका इस्तेमाल electric cars, energy storage, cell phones, cameras और बाकी electronic devices में किया जाता है ये तो ही lithium की बात पर और भी elements हैं जिसका कुछ ना कुछ रोचक इस्तेमाल हम लोग अपनी life में करते ही हैं जिनके बारे में आप जान सकते हैं आपके left side वाली playlist में हमारी popular difference between series के videos आपको मेरेंगे right side वाले link में तो मिलते हैं इन videos में